ओम नमस्षिवाय, मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूँ इस वीडियो में मैं आपको धनू राशी यानि सैजिटेरियस साइन का 2021 का राशी फल बताऊंगा यह भी बताऊंगा कि इस साल में अगर कुछ समस्याएं आती हैं तो उनका हम क्या उपाय कर सकते हैं धानू राशी वालों के लिए यह साल रॉलर कोस्टर राइड कहा जा सकता है यानि जूला कभी उपर कभी नीचे कैसे और क्यूं देखिए राशी के स्वामी ब्रिहस्पती इस साल शुरू के तीन महीने नीच राशी में है हाँ हालांकि यह कहा जा सकता है कि वह शनी के साथ हैं तो उनका नीच भंग राशीयोग तो बन रहा है लेकिन मैं हमेशा यह कहता हूँ और यह अनुभव में भी देखा जाता है कि नीच भंग में नीच पहले आता है भंग बाद में आता है तो ग्रह जब भी नीच भंग राजयोग बनाता है आपको जरूर अच्छे फल तो देता है आपको कुछ चमतकारी रिजल्ट जरूर देता है लेकिन बहुत ज़्यादा परिशान करने के बाद ही देता है यानि anxiety के बाद, struggle के बाद यह वैसी ही बात हो गई जैसे मैं आपको क देता है भंग का बाद में यानि पहले इस्तिती बिगडती है फिर सुधरती है तो इस पूरे साल धनूराशी वालों के साथ यही पैटर्न रहेगा चीजें बिगडती रहेंगी फिर सुधर जाएंगी कुछ सुधरेंगी फिर कुछ दिनों के बाद slip हो जाएंगी तो यहा साल 2021 हमारे लिए अच्छा होगा इस सवाल का जवाब ढूंडने के लिए हमें यह देखना पड़ेगा कि साल 2021 की शुरुवात कैसी होने वाली है तो आप इस स्क्रीन पर जो कुंडली देख रहे हैं वह एक जनवरी 2021 के रात की 12 वजे की है कन्या लगन से इस साल की प्लस वन is equal to 5 यारी पांच नमबर अंक जोतिश में पांच नमबर बुध का नमबर माना जाता है और बुध लक्ष्मी का स्वामी है यानि बुध से हम क्या देखते हैं फायनांस बुध से हम अर्थ वेवस्था देखते हैं बुध से एकॉनमी देखते हैं और व्यापार वैसे भी बुद्ध को विश्णव स्वरूप कहा गया जो तिश में तो यह लगन तो बहुत ही शुब है बुद्ध जो लगन का सवामी है वो चौथे अस्थान में बैठा हुआ है साल की शुरूआत में देखें तो जो लगन है वो हस्त नक्षत्र में उदआ हो रहा है हस्त नक्षत्र चंद्रमा का नक्षत्र है और चंद्रमा अपनी ही राशी में 11 में लावस्थान में बैठा हुआ है यानि यह इस्तिती बड़ी अच्छी है चंद्रमा लावस्थान में बैठना यानि साल में सभी लोगों को धन की प्राप्ति जरूर होगी अब अगर आप देखि मकर राशी में बैठे हुए हैं बुद्ध को अगर देखिए तो बुद्ध भी पूर्वा शाड़ा नक्षत्र में बैठे हुए हैं जो शुक्र का नक्षत्र है कन्या लगने के लिए शुक्र भागी के स्वामी बनते हैं तो यहां नक्षत्रों की स्थिति ग्रहों की स्थिति राशियों के स्थिति बड़ ही अच्छी दीक रही है इसके अलावा साल की शुरुवात में ही मंगल भी अपनी ही राशी में बैठे हुए है साथी साथ राहु और केतु अपनी अपनी उच राशियों यानि विरिश और विरिश्चिक में बैठे हुए है तो ये जो चार-पाच प्रमुख ग्रह हैं, उनकी स्थिती बहुत अच्छी है और सभी नक्षत्रों की स्थिती अच्छी है तो जैसा स्वस्ती वाचन मंत्र में कहा जाता है यानि चंद्र का बल, तारा का बल, दैवता का बल, विद्या का बल देख लीजिए अगर लक्ष्मी पती की आराधना से उनके नाम से सब शुरू करते हैं तो सब कुछ शुब होता है तो साल का शुरुवात का जो लगन है लक्षमी पती का ही लगन है और साथ में तारा का, नक्षत्र का, देवता का, चंद्रमा का सब का बल बहुत अच्छा है तो साल सब के लिए अच्छा जाना चाहिए तो आईए देखते हैं कि पूरे साल हमारे जीवन कैसा चलेगा यानि इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा करियर, नौकरी, व्यापार की स्थिति कैसी रहेगी, पारिवारी की स्थिति कैसी रहेगी, माता-पिता का स्वास्त, पत्नी का स्वास्त, पत्नी की, वेल-बिंग बच्चों का स्वास्त उनकी शिक्षा और हमारे धन की स्थिती पूरे साल कैसी रहेगी एक बात बता दूँ अगर आप शादी शुदा नहीं है तो सिर्फ आपको अपनी ही राशी का विचार करना चाहिए लेकिन अगर आप शादी शुदा हैं तो आपके पार्टनर की राशीक पर भी आपको जरूर विचार करना चाहिए क्योंकि पती पतनी के कर्म और भागे आपस में जुड़ जाते हैं शास्त्र कहते हैं कि हमारे पाप पुण्यों के साक्षी 14 विभूतियां होती हैं कौन सूर्य, अगनी, आकाश, वायू, इंद्रिया, चंद्रमा, संध्या, रात, दिन, दिशाए, जल, प्रित्वी, काल वधर्म यह 14 विभूतियां हैं हमारी 12 राशियां होती हैं उनमें 2 सूर्य वच्चंद्रमा जब घूमते हैं यानि 12 प्लस दो 14 तब हमें अपने पाप पुण्यों का फल मिलता है तो यह फल पती पतनी दोनों को मिलकर भोगना पड़ता है इसलिए दोनों की कुण्यों का साथ में विशलेशन जरूर करना चाहिए साथ ही यह भी देख लीजिए कि जो ग्रह फल हमें मिलते हैं वह महादशा, अंतरदशा वह गोचर के हिसाब से मिलते हैं तो यह वीडियो मैं गोचर के हिसाब से बता रहा हूँ आपको अपनी महादशा का ज्यान जरूर होना चाहिए वह भी देख लें किस ग्रह की महादशा चल रही है उसके हिसाब से भी आपको फलो में चेंजेज हो जाएंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को भी जरूर दबा दीजिए अब देखते हैं कि यह कब और कैसे होगा और जो मेजर ग्रह हैं जैसे शनी राहु केतू ब्रिहस्पती के अलावा उनकी चाल क्या कहती है इस साल धनु राशी वालों के लिए आईए राशी स्वामी से ही शुरुवात कर लेते हैं ब्रिहस्पती से, ब्रिहस्पती साल के शुरू में ही साथ जन्वरी को श्रवन नक्षत्र में चले जाएंगे, अब देखिए श्रवन नक्षत्र 22 नक्षत्र है नक्षत्र मंडल का 27 नक्षत्रों में, श्रवन चंद्रमा का नक्षत्र है जो ब्रिहस्पती के परम मित्र है और इसके नक्षत्र के देवता श्रीहरी विश्णू है तो नक्षत्र बहुत अच्छा है लेकिन गुरू नीच का है ना गुरू मतलब धर्म गुरू मतलब आपका belief system यानि आपकी श्रद्धा श्रद्धा का ग्रह जब चाहिए तो अगर आपका गुरु उच्चका होगा तो आप कहेंगे हां ले लीजिए बिल्कुल ले लेकिन अगर आपका गुरू नीच का होगा तो ! आप क्या कहेंगे कहां बन रहे जर् concur दिखाईए मैप सहीं में बन बिराय की नहीं, आपने किसी और से लिया है, क्या उसकी कोई रिसीट है, चंदे की रसीद है, और लोगों ने दिया है, तो गुरु इस तरह से practical हो जाते हैं, तो श्रद्धा यहाँ पर practical बन जाती है, यही समस्या है गुरु के साथ, कि गुरु श्रद्धा practical नहीं हो सकती है, कभी जाच परक्के भी नहीं देते हैं, कठोरता आ जाती है गुरू में शनी वाली, क्योंकि शनी की राशी है ना, शनी प्रैक्टिकल ग्रह है, यहाँ पर तो देखिए गुरू शनी के साथ ही बैठे हुए हैं, पांच एपरिल तक शुरुवात से ही शनी के साथ ही बैठे सुनना, तो ऐसे लोगों को क्या कहा जाएगा, भाई, सात जनवरी से लेके पांच मार्च तक का जो समय है, इसमें सुनिये, लोगों की सुनिये, औरों की सलाह लेकर काम कीजिए, खास तोर पर गुरू दूसरे अस्थान में बैठे हुए हैं, दूसरा भाव यानी भाव, वाणी मतलब बोलना, कम बोलिये, सुनिये जादा, यही गुरू चाहते हैं आपसे इस साल, शनी भी वहाँ पे साथ बैठे हैं, शनी जिस ग्रह के साथ बैठते हैं, उसको भी सिकोड देते हैं, यानि शनी कॉंट्राक्शन है, शनी उल्जण का नाम है, इसलिए इसको सेप सामी ब्रिहस्पती अगर दूसरे भाव में बैठेगा, तो धन तो देगा, हाँ देगा, लेकिन उतना नहीं जितना आप उम्मीद कर रहे हैं, और उस तरीके से नहीं, अगर आप आल आउट होकर इन्वेस्टमेंट करने चले जाएंगे, तो फिर आपका धन डूब भी सकत है, क्योंकि यहां से शनी और गुरू की सात्मी द्रिष्टी आपके आठवें व्याय यानि नुकसान के अस्थान पर भी पड़ रही है, तो सावधान रही है अपने इन्वेस्टमेंट्स को लेकर जो व्यापारी वर्क के लोग हैं, जो नौकरी पेशा लोग हैं, उन्हें इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि अपने वर्क प्लेस पे कुछ ऐसा न बोल बैठें, जिसकी वज़े से उन्हें नुकसान हो जाएं, पांच मार्च को गुरू धनिष्ठा नक्षत्र में चले जाएंगे, धनिष्ठा तीसवा नक्षत्र होता, जो श्रवन के बाद तो यहां ब्रिहस्पती बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं, क्यों धनिष्ठा मंगल का नक्षत्र है, मंगल भी गुरू के मित्र हैं, इसी समय देखिए कि यहां 22 मई तक ब्रिहस्पती रहने वाले हैं, और 5 अप्रिल को ब्रिहस्पती अपनी नीच राशी मकर्ष से नि दिखाता है कि 5 अप्रिल से इस्तितियां बहुत सुधरने वाली हैं, 22 मई तक जब तक धनिष्ठा में गुरू रहेंगे, आपको नक्षत्र स्वामी मंगल का भी अच्छा होना उसी समय लाव जरूर देगा, इस बात का ध्यान रखिए, धनिष्ठा यानि धन का नक्षत्र धन देने वाला नक्षत्र कहा जाता है, धन और अष्ठ, धन और आठ, इस दो शब्द से मिलकर यह बना हुआ है, अष्ठ वसु इसके देवता हैं, जिन पर सृष्टी के बैलेंस का भार कहा जाता है, अष्ठ वसुओं पर धनिष्ठा कमर को दिखाता है, तो कमर के रोग इस बीच में आपको मई से जून के बीच में आपको कुछ हद तक कमर के रोग या कमर के नीचे के जो रोग होते हैं, पाचन से सम्मंदित जो समस्याएं होती हैं, वह आती होई दिख रही है, इन से आपको सावधान रहना चाहिए, लेकिन काम के लिए तो भाई बहुत अच्छा है, धन के नक्षत्र में जब गुरु बैठ जाएंगे, जो स्वयम धन देने वाले ग्रह माने जाते हैं जोतिश में, तो धन देंगे, और इसी समय देखिए तो ग्यारा हमें धन अस्थान पर गुरु की नवी दृष्टी भी होगी, पाच एपरिल के बाद से पै सेर्च के फिल्ड में जूड़े हुए, तो इन लोगों के लिए यह समय अच्छा माना जा सकता है, फाइन्हां सेक्τοर में जो हैं, बेंकिन सेक्टर में हैं, शेयर से जुड़ा हुआ जो काम करते हैं, उनके लिए अच्छा माना जा सकता है, तो यह समय ओवर ओर ओल धनु राशी वाले लोगों के लिए अच्छा होगा आप अगर आप देखिए 22 मई को ब्रिहस्पति शत्भीशा नक्षत्र में चले जाएंगे शत्भीशा राहू का नक्षत्र है गुरू अगर धर्म है तो राहू अधर्म है इसलिए गुरू और राहू का मिलना गुरू चंडाल योग कहा जाता है क्योंकि गुरू विश्वास का नाम है राहू अविश्वास है राहू हर बात पर सवाल खड़े कर देता है हर चीज को कहता है ऐसा क्यूं और ब्रिहस्पति कहते हैं ऐसा ही है तो यह दो विरोधा भासी परिस्थितियां हो जाती है तो इसलिए गुरू राहु संयोग वाले लोग किन मामलों में अच्छे नहीं माने जाते हैं, बड़ों की बात नहीं मानते हैं, अपने मन की चलते हैं, जब तक किसी बात का प्रूफ नहीं मिले, तब तक उस बात पर विश्वासी नहीं करेंगे, तो इस पीरियड में आप के साथ यह समस्याएं आ सकती हैं, इस बात का ध्यान रखी है, हाँ, एक अच्छी बात इस तर निकल कर ये आती है, कि गुरू और राहू वाले लोग, रिसर्च के फिल्ड में बहुत अच्छे होते हैं, क्यों? आप जब किसी बात पर सवाल खड़े करेंगे, तभी तो आप रिसर्च करेंगे, उसका जवाब ढूणेंगे, या जो बात पीछे किसी ने कह दी, आप उससे आगे क्या कहना है, उसको ढूणेंगे, तो ऐसे लोग नई इबारत लिख सकते हैं, नई चीज़ें लाते हैं, इसलिए गुरु राहु रिसर्च का योग है, तो गुरु जब राहु के नक्चत्र में आते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए रिसर्च के फिल्ड में बहुत अच्छी संभावनाएं लेके आते हैं, जो लोग हायर रिजल्ट देना शुरू कर देंगे, यहां देखिए कि 15 सितंबर 2021 तक गुरु कुम्ब राशी में ही रहेंगे, तब अच्छा रिजल्ट आपको मिलता रहेगा, क्योंकि राशी के स्वामी अपनी राशी से तीसरे रहेंगे और भाग्य भाव को देखते रहेंगे, तो मकर राशी में प्रवेश कर जाएंगे, जहां से वह 21 नौंबर को फिर वापस आएंगे कुम्ब राशी में, तो यह एक डेड़ महिने का जो समय होगा लगभग इस समय में आपको थोड़ी सावधानी रखनी के जरूरत है, अक्टूबर के महिने में खास तोर पर, दूरियर धनु राशी वालों के लिए भागय के स्वामी होते हैं, तो भागय के स्वामी का नीच राशी में जाना और राशी के स्वामी का भी नीच राशी में रहना, ऐसा दिखाता है कि 15 अक्टूबर से लेकर 15 नौंबर की बीच का जो समय है, वह आपके लिए साल का वापने गोचर कर जाएंगे, राशी से तीसरे, तो फिर कोई समस्या नहीं रहेगी, साल के अन तक ब्रिहस्पती मही रहेंगे, अब शनी का गोचर देखते हैं, देखिए, शनी आपकी राशी से दूसरे रहने वाले हैं पूरे साल, राशी से दूसरा शनी का गोचर रेट की समस्याएं भी आपको आ सकती हैं, हालांकि कोई भी समस्या ऐसी नहीं होगी, जिसका की आपको हल न मिल सके, क्योंकि राहू का गोचर बहुत अच्छा चल रहा है, तो शनी आपको धन सम्बंदी समस्या ऐसी कुछ खास नहीं देने वाले हैं, बलकि शनी ओवरॉल धनु राशी वालों को मदद ही देने वाले हैं, हां श्रमण नक्षत्र से ही शनी का गोचर होगा, श्रमण चंद्रमा का नक्षत्र है जो की आठवे भाव की राशी बनती है, धनु राशी वालों के लिए, हालांकि इनके मित्र की राशी है, तो धन में सड़न उतार होने के योग तो जरूर दिखाता है शनी, लेकिन शनी का गोचर बुरा नहीं है धनु राशी वालों के लिए, राहु केतु का गोचर बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि राहु धनु राशी वालों के छठे भाव से गोचर करेंगे, छठे भाव में राहु अपनी के लिए बहुत अच्छा है बीच में जब भी गुरु की पांचवी द्रिष्टी राहु पर होगी यानि जनवरी फरवरी मार्च के महिने में तो राहु आपकी सेहत को और अच्छा रखने में आपको मदद देंगे हां केतु का गोचर आपके बारहुएं भाव से हो रहा है से गोचर करना पहले तीन महिने और उसके बाद अगले 6-7 महिने तीसरे भाव से गोचर करना तीसरा भाव दीख्छा का भाव माना जाता है शिश्य अस्थान कहा जाता है जैसे नवा भाव गुरु अस्थान है इसी तरह तीसरा भाव शिश्य अस्थान है क्योंकि पेर बन यह दिखता है कि आपको गूरू की भी प्राप्ती हो सकती है कहीं न कहीं आपको गूरू उपदेश गूरू मंत्र मिलने की संभावना दिखती है और केतु का बार हमें भाव में बैटना भी इस संभावना को और बल देता है तो यह चारो मेजर ग्रहों का आपकी राशी पर impact हाँ जो छोटे ग्रह दूसरे हैं मंगल, शुक्र, सूर्य जो जल्दी बदलते हैं बुद्ध और जो हर कुछ समय में महीने, डेर महीने, दो महीने में बदल जाते हैं उनका भी गोचार आप पर impact जरूर करेगा उसके लिए हर महीने का राशी फल आपको जरूर देखना चाहिए लेकिन मुख्य रूप से पूरे साल आप धनूराशी वालों को ब्रहस्पती क्या result देंगे पैटरन तो महीनों के हिसाब से यही रहेगा, थोड़ी बहुत ही हिर फेर होगी हाँ, अगर किसी का जन्म 3 तारीक, 12 तारीक या 21 तारीक को हुआ है तो उनके लिए गुरू का प्रभाव और जादा बढ़ जाता है, क्योंकि अंक जोतिश के हिसाब से तीन नंबर गुरू का नंबर होता है, या किसी की गुरू की ही महादशा चल रही है या अंतरदशा चल रही है उसके लिए भी गुरु का प्रभाव जादा बढ़ जाएगा तो आप इन बातों का भी जरूर विचार कर लीजिए अब अगर आपको साल में कभी भी समस्या आ रही है ब्रिहस्पती के नीच होने पर या किसी और गोचर में तो आपको क्या करना च चाहिए क्यों देखिए मार्शी पाराशर ब्रिहत पाराशर होराशास्त्र में कहते हैं कि कभी भी किसी की बुद्ध या ब्रिहस्पती की दशा चले या बुद्ध ब्रिहस्पती की राशी वालों को कोई भी समस्या आये उन्हें विश्णु साहस्त्र नाम का पाठ करना च उस पर सिंदूर से, पीले सिंदूर से टीका करके उसको दिया दिखा सकते हैं और चने का भोग लगा सकते हैं, उस चने को और केले को आप प्रसाद के रूप में वितरण कर सकते हैं, तो यह भी उपाय आपको बहुत अच्छे काम देंगे, तो इस आशा से कि हम धनुराशी काले लोगों का साल अच्छा जाए, मैं आप सब को शुब कामनाय देता हूं, इश्वर हम सब का कल्यान करें, शांतियों.